जैसा कि आपको पता है पिछले वीडियो में हम अपना लेसन नमार दो सुरूप कर चुके हैं जिसका नाम है सुप्चन जी मित्रेवं और सत्रूप पिछले वीडियो में हमने जो लेक्शन जी किसे कहते हैं और सुप्चन जी कहा हुआ रहते हैं और उनकार भी होते हैं तो आप पढ़ेंगे कौन सा मित्रवत सुप्चन जीर और इसमें हम सबसे करें पढ़े हैं धाई एवंग ब्रेट बनाना क्या धाई एवंग ब्रेट बनाना आप सबी में धाया है और खाते हों लेकिन कभी सुचा है कि दूद से धाय कैसे बनता है तो देखें डाय में अनेक सुप्चन जीर पाया जाते हैं और उन सुप्चन जीरों में एक जीवान होता है कुमसा लेक्तो वेइसिलस जीवान हो। यह लीपर हो। यह लीटो ब्रेशिलस जीवान हो है यह धूत को किसम बदल देता है ? आपने देगा होगा कि धूत को धई बनाने से हम क्ते हैं हम क्यों क्या करते हैं और उसमें भूरा सब्सक्राइब जाता है जामन देना जो है जो है जहीं उसको प्रसक्राइब भूड़ा सब्सक्राइब जाता है जिनमें लेक्टोबेसिलर्स नामन गीवानुक करूंगे आपको यह यहां रखना आए जनराल कोई वदल देता है तो इसके वाद आप देखिए जीवानों को पनीर अचार और अने खैत वदल में दिखिया जाता है क्यानिक पनी जो बनाई जाती है वो कैसा बनाई जाती है धूट को आण या कि यह उसमें ठोड़ा सके लिए गड़ाये जाएगा गड़ाये जाएगा जिसे दूद। फढ़ जाता है इसी तरह आचार जो है भी किससे बनता है जीवानों के दुवारा सुक्षम जीव जो होते हैं वो इसको अचार्ट को बनाने विसा है अले खाचक अदारत ऐसे के ब्रेविट केक होगेरा जो है उनकों भी बनाते में इसका उप्योग किया रहता है आगे देखिए एक पबक होता है इस्ट ये भी क्या है सुक्षम जाता है जाट वोश ब्रेड पेष्ट्री केक ये मनाए जाते हैं उसकों क्या कहते हैं बेकिंग उद्योग केते हैं इस बेकिंग उद्योग में इस इस कवब का बहुत अधिक उप्योग किया जाता है इसलिए ब्रेड बनाने में पेष्ट्री बनाने और केक बनाने में किय जाता है कौन से कभब का इस नामन कभब का तो समझ गया दूद्ध को घरी में कौन सा दिर्वान में लगता है नेक्स्ट देखे आगे शुक्चुल जीयों का वानिजिक उप्योग वानिजिक का मतरा उतार ज्यांपारी उप्योग तो क्या क्या होगा तो देखिए बड़े इसकर पर एल्बोहल शराव एसेटी कमरल उत्वादन में किस-किस के बड़े इसकर पर एल्बोहल शराव एसेटी कमरल उत्वादन में शुक्चुल जीयों को क्यों किया जाता है जलने की शर्राव और हम जो मना आजाती है यह ऑफं़ों का रस бок उपस्तित प्राइपिक शर्क्रा क्या को इस शड़ां को इश्झम रांप को ए रंद कहीं चावड हो इस में बदल देता है इसको एल्पोर और सराव में बदल देता है तो आप सब उसे जए कि इसके द्वार अबनाई जाती है तो कुम से खबक बताएंगा इस नामक कबक के द्वारा ये बनाई जाती है सुक्षन जीवां का भाणे जी उप्यों कढ़ने अब हम अगर डपिंग करते हैं शुक्षन जीवां का और से गया है आधि बनाने में जीवानों का ये अनेग आप आपक ब्लते हैं प्रति ये इंविक्र आप बताएंगा और पारन पूरा है जीवान और तबक से जैसे देखें कुछ प्रति देवी के ओजदियों पिनाल नांको बतार इस्ट्रेक्टोर माइसिंग एक्रस अधिरी इरी फिरो माइसिंग यह संदेशी हो दिया एंटीबाटिक एंटीबाटिक क्या होती है दवा याँ जानते हैं जब हम्भीबान हो दात जबता उसके साथ क्या नहीं जाती है तो इनको उप्योग जो है एंटीबाटिक कोश्दी में किया जादा है तो आप एक चीज़ जहां रखना एंटीबाटिक कोश्दी है उसका उप्योग हमें रौज करके कहने पर ही करना चाहिए ऐसा नहीं है कि हम अपनी इच्छा से जाएगे और जब हम बीमार हो जाएगे अगर उसका नहीं एंटीबाटिक कोश्दी देंगे तो वो अतनी प्रभाब साली नहीं होगी तो कभी भी अपनी मर्जी से एंटीबाटिक दवाब नहीं देनी चाहिए क्योंकि यह जो है उसी समय ही प्रभाबी होती है जब हमाले स क्या नाम है एलक्जेंडर क्लेमिंग इन्होंने प्रतिज्यंडी की बनाए थी और उसी बनाई थी इसके बाद देखें पस्तों का बोजन और कुपकुट आहाद को इसमें वी परतीजेविक मिला जाता है क्योंने हैं पस्तों में कि रोख नहीं है लोव नियथरं की लिए ब किया जाता है सुप्छम्द्यों को बस्लीन करने वाले शुप्चम जी तो उनसे करते हैं यह हमारा सरीर प्रतिरक्षी उपनने करता है प्रतिरक्षी प्रतिरक्षी उपनने करते हैं और वह किसको नस्कर देता है रोग का रच्षम जीवों को अब ध्यान दीजेगा तीका या वेंग्षिन क्या है तो तीका या वेंग्षिन के द्वारा प्रतिरक्षी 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 प्रत कुछ होता है इसमें व्रत्रिया सिप्षम्री होटे αυτा निहीं होता है और इंजैक्शन के दिपारा किसी श्यवक्ति करवा दे जाता है प्रवेस्ट करवा गया जाता है। उसके करते के सदीवरें एंटिमोडी बन जाते है। जो उसरूप कारको क्या करते हैं थाक्रोफ कर देते हैं। कुछ बिमारी आए जिनकों ऑने वैक्षिंग के दुवारा रोका जाकता है। कि यह नाम है एड़वर्ड जेनर इन्हों ने जो रहे संद 1780 में में चेचप के टीके की गोज़ की थी चेचप क्या जानते हो आप जिसे हम आपने वासां मोलते हैं शूटी माता पहले यह जो है बहुत अधिक होती थी और इसका जो टीका बनाया समसे पहले किसमें बनाना था एड़वर्ड जेनर ने तो आपसे कुछ रहा जाए कि चेचप के टीके का अविसकारिया कोज़ की थी इसी के साथ आज का यह वीडियो हम यहीं समाथ करते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आ हो तो इसे लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें और क करें तर्ने वाद